Hello friends, how are you? I think all are fine. So HTET regarding क्या अपडेट है, कब फॉर्म निकलेंगे, कैसे आपको तैयारी करनी है और किन बुक का यूज़ करके आप घर बैठे जो है एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो। किसी भी आपको ज़रूरत नहीं है किसी भी एकेडमी या फिर किसी भी बैच को ज्वाइन करने की। क्यों? क्योंकि अगर आप मेहनत करते हो, ये है कि अगर आप कोई भी सेंटर या किसी भी इंस्टीट्यूट्स पे जाते हो तो आपकी जो गाइड करने वाला है आपको वो मिल जाता है, जिसकी वजह से देखो हेल्प हो जाती है। लेकिन जिनकी फाइनेंशियल सिचुएशन सही नहीं है या फिर ज़्यादातर जो लड़कियां हैं जो बाहर नहीं जा सकती, मैरिड है या बच्चों की वजह से किसी वजह से बाहर नहीं जा सकती, तो ऐसा नहीं है कि आप घर बैठे तैयारी नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हो। और इन स्टेप्स को और इस books को जो जो सजेस्ट की जाएगी सब्जेक्ट्स के लिए, उन सभी को अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो आपका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छे नंबर से क्रैक होगा। ठीक है, उसको कोई नहीं रोक सकता, ये बिल्कुल श्योरिटी है। क्योंकि ये जो मेरा थ्री टाइम्स HTET क्लियर किया है और उसके साथ साथ जो भी प्रीवियस ईयर्स अब तक हुए हैं उन सभी को स्टडी करने के बाद ही ये वीडियो मैंने बनाई है, ताकि जो हमसे जुड़े हुए हैं उन बच्चों की हेल्प हो सके। लेकिन इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, ताकि आपको जो है इसी टाइप्स की वीडियोस हमारे चैनल पर अवेलेबल होती रहें। तो चलते हैं, सबसे पहले HTET के फॉर्म कब निकलेंगे। तो देखो, आप ये वेट मत करना कि फॉर्म निकले तभी आप तैयारी करना स्टार्ट करो, क्योंकि सितंबर या अक्टूबर में आपके फॉर्म निकल जाएंगे, ये श्योरिटी है। क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा ने इस चीज़ को क्लियर कर दिया था कि अब हर साल HTET लिया जाएगा। और अगर कोई कैंडिडेट्स ये सोच रहा है कि इस साल HTET नहीं होगा तो ये उसकी गलतफहमी है। क्यों? क्योंकि कोई भी अर्निंग का रिसोर्स है तो गवर्नमेंट उस चीज़ को बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगी और इससे बहुत ही ज़्यादा अर्निंग होती है, तो इसको ज़रूर करवाया जाएगा। इसके ऊपर जो हमारी वैकेंसी निकलेंगी या निकलेंगी उसका कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। और दिसंबर या फिर आपके जनवरी के फर्स्ट वीक में ये एग्ज़ाम हो जाएगा, तो आप नवंबर मान के चलो कि नवंबर तक आपको जो अपनी तैयारी है वो पूरी करनी है। क्योंकि इसी तरह से अगर आप फुल syllabus से पहले कर लोगे, टाइम से पहले, तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, आपकी जो रिवीजन है वो हो पाएगी। और रिवीजन करनी बहुत ही मस्ट रहती है। क्यों? क्योंकि कई बार आप सुनते हो एक नंबर से रह गया, दो नंबर से रह गया, वो किस वजह से रह जाता है? वो सिर्फ और सिर्फ आपकी यही कमी रह जाती कि आपने पढ़ तो सब कुछ लिया लेकिन आप उसको रिवाइज नहीं कर पाए, रिकॉल नहीं कर पाए। वो किस टाइम होता है? जब आप उस चीज़ को सिर्फ ऊपर ऊपर से पढ़ते हो, उसको डीपली स्टडी नहीं करते हो। तो अब चलते हैं syllabus की बात करते हैं कि syllabus क्या होगा, कौन सी books इसके लिए पढ़नी है आपको।
तो देखो, सबसे पहले जो साइकोलॉजी के क्वेश्चंस हैं वो आपके फिफ्टीन मार्क्स के होंगे। तो इसके लिए आप एक्स के मंगल्स या उमा मंगल्स की जो एक बुक आती है, मंगल्स की बुक आती है, वो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बहुत ही अच्छी रहती है, क्योंकि एक गाइड का काम करती है। और अगर आप उसको अच्छे से स्टडी कर लेते हो, जो जो टॉपिक्स आपके रिलेटेड है वो टॉपिक ऑलमोस्ट इसमें मिल जाते हैं। अगर कुछ रह जाता है तो यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोज़ हैं, आप उनकी हेल्प ले सकते हो, क्योंकि वो भी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहती हैं। और सबसे पहले इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको नहीं भूलने हैं। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखने हैं कि किस टाइप का पेपर आता है, किस तरह से एक तैयार किया जाता है, क्या आपका जो सब्जेक्ट्स है उसमें से पूछा जाता है, क्योंकि वो बहुत ही हेल्पफुल रहते हैं। जो फ्रेशर कैंडिडेट्स जो फर्स्ट टाइम देंगे या फिर जिन्होंने पहले दिया गया दिया हुआ है, उनको भी पता चल जाएगा कि उन्होंने कहाँ गलती की, क्या रह गया था syllabus में से उनका, और जो फ्रेशर हैं उनको उसका पैटर्न पता चल जाएगा। तो साइकोलॉजी के लिए एस के मंगल्स और बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियोज़ मिल जाएंगी, उनकी हेल्प आप ले सकते हो। उसके बाद है हिंदी। हिंदी आपका फिफ्टीन नंबर्स का आता है, उसके लिए जो अरिहंत की बुक है वो काफ़ी अच्छी रहती है। और भी बहुत सारी books हैं, तो हिंदी और इंग्लिश के लिए बहुत सारी मार्केट में मिल जाती है, लेकिन जो मैंने यूज़ की थी सिर्फ और सिर्फ मैं वही बता रही हूँ। इसके लिए मुझे कोई ये नहीं है कि इस books की, क्योंकि कई बार क्या होता है पब्लिसिटी के चक्कर में किसी दूसरी books को भी सजेस्ट कर देते हैं, लेकिन हमारा कोई पब्लिसिटी का चक्कर नहीं है। आप कहीं से कोई भी बुक खरीद सकते हो, लेकिन जो मैंने यूज़ की वो मैं आपको बता रही हूँ। इंग्लिश के लिए हमने लूसेंट यूज़ की थी, क्योंकि इंग्लिश हमारी बहुत ही वीक थी, लेकिन इस books ने बहुत ही ज़्यादा हेल्प की हमारा एग्ज़ाम क्रैक करने में, क्योंकि अकेले आप सब्जेक्ट सब्जेक्ट के बेस पर अगर ये सोचोगे कि तुक्का लग जाएगा अदर्स में हो जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। कॉमन और जो आपका सब्जेक्ट्स है दोनों में ही अच्छे मार्क्स लोगे तभी आपका अच्छा स्कोर हो पाएगा। तो इंग्लिश के लिए आप लूसेंट ले सकते हो। मैथ्स के लिए आपकी मैथ्स और रीजनिंग एबिलिटी जो टेन मार्क्स की आती है वो आपके लिए जो अग्रवाल की बुक होती है वो काफ़ी अच्छी रहती है। तो रीजनिंग की भी आती है अग्रवाल की बुक, हरियाणा जीके की आपको मिल जाएंगी, लूसेंट की भी मिल जाएंगी, एक दो और मिल जाएंगी, अच्छे अच्छे राइटर्स की आई हुई है मार्केट में, उनका आप यूज कर सकते हो। तो ये क्राइटेरिया जो है आपका नाइन्टी मार्क्स का रहेगा, वन फिफ्टी आपके टोटल क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जिसमें से नाइन्टी आपके जो हैं कॉमन रहने वाले हैं, ठीक है। तो जो टीजीटी पीजीटी है उसके लिए बीएड ज़रूरी है और जो पीआरटी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जेबीटी ज़रूरी है। इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखिएगा। मैक्सिमम एज लिमिट HTET की कोई नहीं है, लेकिन अगर आपको, क्योंकि जो HTET दे रहे हैं हम किस लिए दे रहे हैं, ताकि हम कोई भी जॉब ले सके। और गवर्नमेंट जॉब में जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो फोर्टी टू ईयर्स है। लेकिन कुछ कैंडिडेट्स को जैसे एस सी, एस टी या अदर कैटेगरी है, उनको रिलैक्सेशन मिला हुआ है, वो अलग डिपार्टमेंट है। जर्नल में forty two maximum age limit रखी गई है। उसके बाद आते हैं कि सब्जेक्ट्स में किस टाइप्स तक के क्वेश्चन आते हैं। तो सब्जेक्ट से आपके जो सिक्सटी क्वेश्चन है वो आपके सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं। तो सब्जेक्ट्स भी मेन रोल इसमें प्ले करता है, तो सब्जेक्ट्स पर भी फोकस करना है और उसके साथ साथ जो कॉमन सेक्शन है उसके ऊपर भी फोकस आपको करना है। और जो कैंडिडेट्स, जैसे कई कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जिन्होंने जेबीटी और बीएड दोनों कर रखी हैं, वो टीजीटी, पीजीटी या फिर पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी में से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, यानी कि साथ साथ दो दो तीन तीन एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं, दो लेवल में, तीन लेवल में, ताकि इनमें सभी में एलिजिबल हो जाए, जब भी निकले फॉर्म तो आप अप्लाई कर सको। तो उनके लिए जो कॉमन होता है वो बहुत ही मेन रोल प्ले करता है। क्यों? क्योंकि ये जो कॉमन होगा ये सभी में आपका लेवल जो रहेगा वो सेम रहेगा, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाती है। जो आपका सब्जेक्ट्स का क्राइटेरिया है तो वो आपका बहुत ही हाई लेवल का आता है। ये नहीं कि आपने पीजीटी के लिए अप्लाई कर दिया तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक का आपके लिए सफिशिएंट है, जी नहीं, बिल्कुल नहीं। syllabus हालांकि दिया हुआ होगा आपका ट्वेल्थ सब्जेक्ट्स का, लेकिन जो उसका लेवल होता है ना, जिस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपके पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक के पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे। जैसे अगर ऐड के क्वेश्चन आएंगे तो वो ऐसा नहीं है कि आपसे छोटे क्वेश्चन पूछेगा, जी नहीं, जो आपके पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक के हो सकते हैं, उनके बीच में जो भी रिलेशन हो सकता है, तो वो आपका कॉन्सेप्ट जो रहेगा वो पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक का रहेगा। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक बार दोबारा से देख लेते हैं कि क्या-क्या आपको स्टेप फॉलो करने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं उनको स्टडी करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको स्टडी करना है। तो एक आप previous year question paper guess paper ले सकते हो, लेकिन उनके आंसर बहुत ज़्यादा रॉन्ग मिलेंगे, तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आंसर राइट दिए हुए हैं या नहीं दिए हुए हैं। ठीक है, सिर्फ क्वेश्चन देखना, आंसर कुछ रॉन्ग भी हो सकते हैं क्योंकि कई सारे पड़े हैं जिनमें बहुत सारे रॉन्ग आंसर दिए हुए हैं। तो क्वेश्चन से आपको पता चल जाएगा कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद आपको ये ये बुक खरीदनी है, एक इंग्लिश की खरीदनी है, एक हिंदी की खरीदनी है, एक रीजनिंग की, एक मैथ्स की, एक हरियाणा जीके की, और सब्जेक्ट स्पेसिफिक के लिए आप जो आपकी एनसीईआरटी की बुक है ना उनसे तैयारी कीजिएगा, उनसे बेस्ट और कुछ आपका नहीं हो सकता कि इस राइटर की अच्छी बुक है, कि इस राइटर की अच्छी बुक है, इस राइटर की अच्छी, जी नहीं, एनसीईआरटी से बेस्ट और कोई बुक आपकी नहीं होंगी। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा अगर आपको सब्जेक्ट्स में सिक्सटी नंबर लेने हैं तो।
ठीक है, तो इन इन चीज़ों को आपको books खरीदनी है। उसके बाद एक एक करके आपको अपना टाइम डिस्ट्रीब्यूट करना है और सभी की तैयारी बहुत ही अच्छे से करनी है। तो अभी से आप स्टार्ट हो जाइए। और अगर कॉमर्स सब्जेक्ट्स के कैंडिडेट्स हो आप और किसी भी टाइप की आपको हेल्प चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश की जाएगी। क्योंकि अब जो वीडियोस मिलेंगी वो आपके बिल्कुल बेसिक से हम स्टार्ट करने जा ले जा रहे हैं कॉमर्स के, ताकि जो बच्चे एचपीएससी की या फिर HTET की तैयारी कर रहे हैं या फिर प्लस वन प्लस टू की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल स्टार्टिंग से यानी कि जीरो से स्टार्ट किया जा रहा है बैच। और आप भी ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, क्यों फ्री ऑफ कॉस्ट है, यूट्यूब पे आपको पढ़ाया जाएगा। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो भी अपनी क्वेरी अपने क्वेश्चंस के साथ कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हो। और अगर हमारी वीडियो हेल्पफुल रही हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you so much. अपना सपोर्ट ज़रूर दीजिएगा। Thank you.